ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सावन अधिक मास का बहुत ही पावन महीना चल रहा है और आज है 27 जुलाई यानी सावन अधिक मास की नवमी तिथि, जो कि इस पर्व और इस महीने को बहुत ही अद्भुत और दुर्लभ बनाती है। दोस्तों, अगर आप किसी भी इच्छा के लिए बहुत दिनों से परेशान चल रहे हैं और आपकी वह इच्छा पूरी नहीं हो रही है तो आपको अधिक मास की नवमी तिथि के दिन यह छोटा सा कटोरी और गिलास वाला उपाय करना है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इसी प्रकार की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो दोस्तों, इस उपाय को करने से आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी, आपके दुख दूर होंगे। दोस्तों, यह उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं यह पूज्य गुरु जी की कथा में बताया गया उपाय है। दोस्तों, इस वीडियो में हम दो अचूक उपायों की बात करेंगे, तो आपको कैसे करना है चलिए जानते हैं। सबसे पहले उपाय के बारे में दोस्तों, पहला उपाय जो है वह मनोकामना पूर्ति से संबंधित है। अगर आपकी कोई इच्छा बहुत दिनों से अधूरी रह जा रही है और पूरी नहीं हो पा रही है तो आपको इस उपाय को करना है। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि हमने दो पात्र लिए हैं। यह दो कटोरियां हैं, आप इसकी जगह दोनों गिलास या फिर एक कटोरी एक गिलास भी ले सकते हैं। पर दोस्तों, इस बात का ध्यान रहे कि यह दोनों पात्र स्टील के होने चाहिए, अर्थात एल्युमिनियम या तांबे के नहीं होने चाहिए। अब दोस्तों, आपको करना यह है कि आपको पहले पात्र में गाय माता का थोड़ा सा कच्चा दूध डालना है। कच्चा दूध मतलब जिसे गैस पर पकाया ना गया हो, और दूसरे पात्र में डालना है जल, वह भी अपने घर से लेकर। अब दोस्तों, आपको लेने हैं पांच बेलपत्र। दोस्तों, आपको करना यह है कि आपको जाना है शिवलिंग के पास और आपको उत्तर दिशा की ओर अपना मुंह करके खड़े हो जाना है और आपको भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर वीडियो में दिखाए अनुसार यह पांचों बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ा देने हैं। मतलब शिवलिंग पर बेलपत्र जो चढ़ा हो उसका मुंह आपकी तरफ हो और उसकी डंडी माता शोक सुंदरी की तरफ हो। अब दोस्तों, आपको करना यह है कि आपको उन दोनों पात्रों को अपने एक एक हाथ में पकड़ लेना है। मतलब एक हाथ में दूध का पात्र और दूसरे हाथ में जल का पात्र, और आपको उस बेलपत्री के ऊपर दोनों पात्रों से एक साथ अभिषेक कराना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करते हुए। दोस्तों, जो भी व्यक्ति इस उपाय को करता है, सावन अधिक मास की नवमी तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ उसकी इच्छा जल्दी से जल्दी पूरी करते हैं।
अगर आपकी भी कोई मनोकामना पूरी ना हो रही तो आप कोई उपाय जरूर करना चाहिए। दोस्तों चलिए दोस्तों जानते हैं दूसरे उपाय के बारे में। दोस्तों यह उपाय भी आपको सावन अधिक मास की नवमी तिथि के दिन करना है। यह बहुत ही प्यारा सा उपाय है। दोस्तों यह उपाय बीमारी से संबंधित है। अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति हो जो बहुत दिनों से बीमार हो तो आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। तो आपको कैसे करना है चलिए समझते हैं। दोस्तों आपको लेनी है सात दूर्वा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको लेना है एक तांबे का लोटा और इसमें अपने घर से जल भर लेना है। दोस्तों अब आपको क्या करना है कि आपको जानना है भगवान भोलेनाथ के मंदिर में शिवलिंग के पास। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भगवान भोलेनाथ का पूरा परिवार शिवलिंग पर विराजता है। तो दोस्तों आपको यह करना है कि जो सात दूर्वा आपके पास है उनको आपको तीन जगह पर स्पर्श कराना है। और दोस्तों ध्यान रहे कि यह उपाय आपको सिर्फ नवमी तिथि के दिन ही करना है। तो दोस्तों आपको करना यह है कि सबसे पहले आपको उन सात दूर्वा को माता अशोक सुंदरी के स्थान पर स्पर्श कराना है। माता अशोक सुंदरी का स्थान आप वीडियो में देख सकते हैं और आपको हाटकेश्वर महादेव का मन में जाप करते जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको इस इन सात दूर्वा को भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर स्पर्श कराना है और यहाँ पर भी आपको दोस्तों हाटकेश्वर महादेव का नाम लेना है। अब दोस्तों आपको यह करना है कि आपको यह सात दूर्वा उठाकर शिवलिंग पर गणेश जी के स्थान पर अर्पित कर देना है। अब दोस्तों जो आप अपने घर से जल भर कर ले गए थे लोटे में, उससे भोलेनाथ के शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर दे हाटकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए। अब दोस्तों जो आपने जल चढ़ाया है, जब वह जलाधारी से नीचे गिरे तो आपको इसका थोड़ा जल अपने लोटे में ले लेना है और जो आपने सात दुर्वा चढ़ाई थी आपको उसे भी उठा लेना है और आपको अपने घर आ जाना है। अब दोस्तों जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार रहता है उसके पास यह दूर्वा और लोटे का जल लेकर जाना है और वह जल थोड़ा सा सबसे पहले उसे आचमन कराना है। आचमन का मतलब उसे पिला देना है। और जो सात दूर्वा आप उठाकर लाए हैं तो आपको वह सात दूर्वा अभी नहीं खिलाने हैं। आपको यह सात दूर्वा जब सावन का महीना खत्म हो जाए दोस्तों तो आपको इसे उस बीमार व्यक्ति को खिलाना है। दोस्तों इस बार सावन का महीना 31 अगस्त को खत्म हो रहा है।
तो आपको यह सात दुर्वा उस बीमार व्यक्ति को 31 अगस्त के बाद ही खिलाना है। और दोस्तों जब भादों का महीना लग जाए तो दोस्तों आपको भादों के महीने में लगातार सात दिनों तक यह दूर्वा सुबह के समय उस बीमार व्यक्ति को एक एक दूर्वा सुबह खाली पेट खिलाकर पानी पिला देना है। दोस्तों अगर यह दूर्वा सूख भी जाए तो भी आप बिना किसी दिक्कत के ये दूर्वा उस बीमार व्यक्ति को खिला सकते हैं। दोस्तों ऐसा करने से उस व्यक्ति के रोग दोष कष्ट बहुत जल्दी ही दूर हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें।